अंदों ग्याना अनंद कर नेमि चंद गुड़े कंद मादव वंदत विमाले पद पुण्य पयोन दिनन् दोश दहन गुण गान गन् अरी करि हरी अरहंत स्वानु भूत रमनी रमन जगनायक जैवन्त सिध शुद साधित सहज स्वरस सुधारस धार समय सार्श वस्तार वगतर नमत वो सुपतार है नीवानी विविद विदी वर्नत विश्व प्रमाः स्यात पद मुद्रत अयत हर करं सकल कल्यार मैनमोन गन जैन जन ग्यान ध्यान दन लीन मैन मान बिन दान दन एन हीन तन शीन एह विदी मंगल करन ते सब विदी मंगल होत होत दंगल दूर सब तम जो बानू दो गुरस्तान विवेचन अध्याय पहला समय ग्यान चंद्रिका पीटिका पेज नमबर 17 प्रश्ट नमबर 13 और उसका उत्तर पिछले दिनों से यहांपर चरणान्योग के पक्षपाती का स्वरूप और स्वरूप समझने के बाद उसकी जो माननिता थी उस माननिता का सही प्रतिपादन यहांपर किया जा रहा है हलाकि सामने वाले व्यक्ति को तो चर्णानियोग का पक्ष है लेकिन वही चर्णानियोग यथार्थ कैसे होता है ये टोड़ो मल जी इन उत्तरों में बता रहे है टोड़ो मल जी चर्णानियोग को सही रीती से पालन करने का उपाय बता रहे है चाहे वो व्रतों के संदर में उन्होंने कहा हो और चाहे तपों के संदर में उन्होंने कहा हो कुल मिला के बात इतनी सी है जिन्वानी में ही कहा गया है कि उपवास कीजिए हिंसा दिका त्याक कीजिए और जिन्वाणी में ही ये लिखा है कि ज्ञाना ब्यास कीजिए ठीक है? दोनों ही बाते जिन्वाणी में लिखी है लेकिन चरणान्यों के पक्षपाती जो है वो एक बात को तो मना कर रहा है और दूसरी बात को करने के लिए कह रहा है कुछ समझ बार है? मैं प्रारा हूँ कहां से कर रहा हूँ? क्या बोल रहा हूँ? जिन्वाणी में उपवास, मतलब उपवास करने की भी प्रिणना की है तब करने की भी प्रिणना दी है क्योंकि ये सब करो, ये कहां लिखा है? जिन्वाणी में ही तो लिखा है वे दूसरी बात को neglect करके अपनी बात को प्रमुख रखना चाहरे है जबकि दोनों ही बाते जिन्वाणी में लिखी है इसलिए टोड़ा मल जी सामने वाला तो क्या कर रहा है ये गलत ये सही लेकिन टोड़ा मल जी कह रहे है ये तो सही है जो तुम सही कह रहे हो और जिसे तुम गलत कह रहे हो वो भी सही है समझ पा रहे हो मतलब ये है सही तरीके से प्रतिपादन करने की शहली ये नहीं सामने वाले ने कहा ये करो और ये गलत तो टोड़ा मल जी ने कहा नहीं तुम गला तो यह सही अपने साथ ऐसा होता है लेकिन टोड़ा मल जी ने कहा तुम जिसे सही बोल रहे हो वो तो सही है उपवास करना चाहिए जो तुम कह रहे हो वो तो करो लेकिन ऐसे है उसमें भी ज्यान अभ्यास की मुक्यता है और वो सारा कल अपन यहां पढ़ाता तो आपको वो समझ में आ गया ना कि टोड़ा मल जी किस रीती से उत्तर देते हैं मला किस प्रकार से उत्तर देते हैं आप से भी प्रशन पूछे जाएंगे तो आपको भी किस रूप में उत्तर देना है यह ऐसे सीखिए चीक है चलिए आगे बढ़ते हैं तो टोड़ा मल जी ने टोड़ा मल जी के सामने जो पांच पांच बिंदू उपस्तित किये देगे आप ऐसा कर लो वे कौन कौन से हैं एक वा सब लो मिल के बोलोगे पहला बिंदू क्या था दूसरा बिंदू क्या था तीसरा ठीक है चौधा बिल्कूल पांच अभी तक हम कितने के बारे में समझ ucharे हैं दो बिंदू के बारे में हम अच्छी तरीके से समझ चुके हैं अब आईए चलिए तीसरी की बात करते हैं तीसरा बिंदू क्या था? अरहन तादिक की भक्ती की जाए नाम स्मरण किया जाए ये सब करो मतलब इस क्लास को छोड़के भक्ती में बैठ जाओ ऐसा ही ये कह रहा है कि शास्त्रभ्यास के लिए तो वो मना कर रहा है कि शास्त्रभ्यास मत करो शास्त्रभ्यास को छोड़कर अगर भगवान की भक्ती करें तोड़मल जी कह रहे हैं भगवान की भक्ती करो ही सबसे पहले तो सुबह सुबह वही करते हैं हम देवदर्शन बाजवान की भक्ती ही तो है और शाम पी भक्ती तो वो तो करो निवे लेकिन भक्ती करते रोगे क्या कर सकते हो ग्या Alright, okay, now do अरसे परमीशन भी देदे मैं लेकिन कोई भी वंटि वेक्ती चोवथ गंटे परमीशने में भक्ती भक्ती करता रह सकता है क्या डूढ़ना सर्च करना मेले दो हाला कि एक दो सर्फिरे मिल भी सकते हैं सर्फिरे मतलब जो थोड़े जिन्हें सही स्वरूत नहीं पता होगा कदाज असे मिल भी सकते हैं लेकिन सच मुझ आप अपने उपर देखो हम तो अपनी बात करते हैं आपको रोज सुब़े से शाम तक सोचो जब कंटीन्यू विदान होता है तो उसमें तदाजिस कैसी फीलिंग होने लग जाती है अब सोचो वही कंटीन्यू आपको सुब़े से शाम तक और रोज कराया जाए इसका मतलब भक्ती करो ठीक है करना चाहिए करते भी है लेकिन क्या सिर्फ भक्ती मात्री भी चलती रहेगी देखो आप वोगोंने ध्यान से पढ़ा हो तो वीत्रा विज्ञान पाट माला में जो शटावशक का पाट है उसमें देव पूजा है ठीक है तो सिर्फ मात्र देव पूजा है भक्ती देव पूजा के अंदर कर आ गई ठीक है भक्ती का है अरहंत आदिका नाम स्मरण का है यही तो पूजा होती है और क्या होता है वो स्वाहा स्वाहा तो मैंने कल आपको बता दिया कि क्रिया का नाम नहीं है अरहंद की भक्ती करना उनका गुणानुबाद करना गुणों से पीती होना यही पूजा यही भक्ती अब कुछ भी नाम दो आप इसको तो मात्र आपने ध्यान दिया हो तो श्रावक को शट आवश्यक पालन करने के लिए कहा और वो श्रावक कही विदेख्षेत्र का नहीं है वो अपन ही है कुछ समझ में आ रहे हैं जैसे टोल अमाजी ने लिखा ना औरों की ही बाते करता है आत्मा की बात जब करता है ऐसे ही अपन भी जब शट आवश्यक की बात करते हैं तो ऐसा लगता है किसी औरों को पालन करने के लिए बोल रहे हूं लेकिन वो शटावशक तो शटावशक तो शटावशक को पालन करने चाहिए क्यों तुम क्या हो नहीं हो तुम मुनिराज हो मुनिराज भी शटावशक करते है नहीं नहीं श्रावक को करना चाहिए तो तुम क्या हो भाई ये तो बता हो तुम श्रावक नहीं हो आप लोग श्रावक नहीं हो अपन श्रावक नहीं है तो वो श्रावर्श के से बालन करना चाहिए श्रावक को करना चाहिए हमें लगता है कि जैनी लोग करें तो इसका मतलब क्या आप शावक नहीं हो क्या आप जैन नहीं हो नहीं नहीं हम तो विद्वान है तो जैनी विद्वान हो ना कि अजैनी विद्वान हो कुछ समझ रहो क्या कह रहो मतलब जैन दरमगी तो विद्वान हो तो जैन तो बनो पहले फिर जैनी विद्वान बनना वो शट आवश्य का पालन मैं तो क्या कह रहा था बापे साजों मैं तो यह कह रहा था कि वो शट आवश्य का पालन और छे छे आवश्य को का पालन एक ग्रहस्त करता है एक श्रावक करता है और उसमें मात्र देप पुजाई नहीं है गुरू पासना भी है स्वाध्याई भी है सैयम भी है तप्र भी है और दान भी है दान की चर्चा आगे आने वाली है अब यहाँ पर जो उसने खा कि अरहन तादी की भक्ति की जाए अब तोड़ा मल जी देखो तोड़ा मल जी यह नहीं कही है कि नहीं की जाए तोड़ा मल जी पता क्या कह रहे है तोड़ा मल जी यह कह रहे है कि हाँ की जाए लेकिन तुम्हें पता है कि सच्छी भक्ति कैसे होती है हाँ कैसे कैसे बात करो कैसे हम तो starting से मंदिर आ रहे हैं अब तो हम बता रहे हैं सच्छी बक्ति कैसी होती है हम तो starting से पूजा कर रहे हैं starting से दर्शन कर रहे हैं चोटे से आप लोगों को भी ले जाया होगा जब चोटे से अपन होते हैं तो family में ले जाना चालू कर देते हैं से संस्कार पढ़े हमारे अंदर तो हम तो starting से जब पूजान कर रहे हैं मंदर जा रहे हैं बक्ति कर रहे हैं और आप हमें बता रहो कि सच्छा कैसे कर रहे हैं तो हम के जूटा कर रहे हैं तोड़ा मल जी यहां कह रहे हैं कुल करम आदी से जो भक्ती की जाती है क्यों साब आप मंदिर क्यों जाते हो किसा सवाल करते हो क्यों जाते हैं हम जैन हैं वो जैनों के भगवान हैं इसलिए जा रहे हैं इसमें अंतर समझ रहे हो आप भगवान महावीर को क्यों पूछते हो तुम हिंदू हो तो तुम श्री कृष्ण को पूछते हो हम जैन है तो हम महावीर को पूछते है जब आप वारा वासी का स्वरूप समझोगे तब तो वहाँ समझोगे लेकिन यहाँ पर भी टोड़ा मल जी ने वह का यह सिर्फ और सिर्फ कुल करम से बक्ति हम जैन है यह जैनों के भगवान है इसलिए हम टोड़ा मल जी कह रहे हैं ऐसी बक्ति सची बक्ति नहीं होती क्योंकि ना तो तुम्हें यह पता है कि तुम कौन हो और ना तो तुम्हें यह पता है कि भगवान कौन है तुम्हें भगवान की सची महमा कहा रही है वो तो एक पाठ जो किसी ने लिख दिया अब वो पाठ मुह से बोल देते हो इसलिए आपने कभी ध्यान दिया हो जब दादा करतावाद की भक्तियों का निशियत कर रहे थे तब उन्होंने सबसे कहा था कि सब अपनी एक भक्ति लिखो सब दर्शन करने जाते हैं सब भक्ति लिखो हम अभी क्या करते हैं आप में से कई लिखने वाले भी है न लिखो अपनी भक्ति लिखो हम भगवान की कैसी भक्ति कर रहे हैं अभी तो जो लिखी हुई है, आई हुई है, उसमें कोई गलत नहीं है, लेकिन होता क्या है, पढ़ते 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 वह में याद हो जाती है, टोटो मलची ने लिखा मुख से उच्छारणादी होता रहता है, वो डम डमा डम होता रहता है, माइक वाले माइक वह स्वाहेब में बोलते रहे थी हैं वह सुआःओवाले स्वाहा करते रहे थी हैं सब हो जाता है और कुछ पते नहीं चलता इसीलिए ऐसी जो भकति होती हुती हिंदे हैं क्योंकि इए घुके अनल चर्ण भलकारिये यह यह सच्छी बक्ती नहीं है इसकी एक आपको बुला आज पूजा होगी और आप पूजा कर रहरे हो यह तो परादीन होगी नए नए जा पूजन में सब को जाना है ठीक है जले जा रहे हैं जो देदी। अपर खड़ हो गए है। जो भी सोटें ना, अदासीन जो खड़ हो गए है। बैठ गए है। पर सामने वाले ने पुस्तक दी। भीया पड़ लो बैठे हो दो नहीं नहीं ठीक है तुम ले लो क्योंकि भी पकड़ेंगे तो वो बजन हो जाएगा ना, पर देखना पड़ेगा ना, ने ने तुम पकड़े रहो हम तोड़ा जहाकेंगे भी इतर भी देखेंगे, उधर भी देखेंगे, बोजनाले में कित्ती दे रहे हैं ये भी देखेंगे हमें बहुत सारे काम करने है और कदाचित हम मुख से उचारनादी भी करते रहेंगे और हमें पता ही नहीं हम कहां बोल रहे हैं क्या बोल रहे हैं कि उसका क्या मतलब है तो ऐसी जो भक्ती होती है कल आपको मेरा एक उधारन याद है फल देगी की नहीं देगी फल देगी की नहीं देगी गलत है अगर आप के दो कि नहीं फल नहीं देगी तो आपका उत्तर गलत है फल देगी एक उतायान दिया था याद है कितना करोड की जगा बित्ता समझ लो लोगों, अच्छा, तो हमें फल नहीं लगेगा, लगेगा न, मिलेगा, किसमेगा नहीं मिलेगा, पूरा मिलेगा, जो तुमने किया है, वो पूरा फल लगेगा, तुम उदर जहांके थे न, उसका भी फल लगेगा, दिक्कत पते क्या होती है, अरे हम तो इतनी पूजा कर र वक्त तुमने यहां वाँ जहां का था उसका भी फल मिलेगा हिसाब तो यही है ना स्वाध्याय करते वक्त आप जो यहां ध्यान से एकागरचितों का जिन्वानी का जो सुन रहे हो उसका निश्चित रूप से फल मिलेगा और कब ख़तम हो ऐसा विकल्ब है उसका भी निश्चित रूप से फल मिलेगा है है रोज रोज लग रही है उसका भी निश्चित रूप से फल मिलेगा सभी का फल मिलेगा चिंता क्यों करते हो जो जैसा जितना जिस माध्यम से हो जैसा किया जाता है उसका फल मिलता है तो इसलिए टोड़ा मरजी ने कहा कि भक्ति तुम इस रूप से कर रहे हो जबकी तो सची भक्ति कैसे होगी है हमें यह बता दो बहुत अच्छा सीधा अच्छा हो पाए है शास्त्रभ्यास करो क्यों साथ उससे क्या हो जाएगा शास्त्रभ्यास मतलब अभी किस शास्त्रभ्यास की बात कर रहे है कर्णानियोक के यह मैं आपको पहले भी क्लियर कर चुका हूँ कर्णानियोक कर शास्त्रभ्यास करो क्यों मयंग कर्णानियोक पढ़के क्या हो जाएगा अब गुरस्तान पढ़के क्या हो जाएगा सुनो जब तुम गुरस्तान पढ़ोगे तब तुम्हें समझ में आएगा कि तुम कितने पानी में हो और भगवान कहा है जब तुम्हें गुरस्तान का स्वरूप समझोगे तब तुम्हें समझ में आएगा कि तुम कहां और भगवान कहां तुम्हारी कशाय कितनी है और वो कैसे है तुम्हारे दर्शन ग्यान चारित्र की क्या अतारतम में था मैंने गुड़स्तान का अर्थ किया था था गुड़स्तान तुम्हारे श्रद्दा और चारित्र उनका क्या इस्तान है और उनका क्या है कम पहरे साथ जब तुम देखोगे कि तुम्हारे श्रद्दा और चारित्र कैसा हो रहा है अब भगवान का श्रद्दा और चारित्र जब तुम गुरिस्तान से इसका सोरूप समझोगे तब तुम्हें बगवान की सच्ची बक्ती आएगी जब तुम्हें यह पता चलेगा कि द्रभ या पेक्षा से तो आत्मा सिद्ध समान है लेकिन ना माने तो पहले ही गुरस्तान है वो पहले मिठ्यात तो गुरस्तान ही है सिद्ध समान होते हुए भी और उन्होंने सिद्ध अवस्ता की प्राप्ती पर्याय में भी की वो गुरस्ताना तीत हो गया अरंत की बात करें तो वो तेरवे गुरस्तान में है जब तुम्हें एक्चुल पता चलेगा कि कौन कितने पानी में है हम कहां और भगवान कहां कहां राजा भोस जब तुम्हें ऐसा बराबर बेभिज्ञान हो जाएगा या थार्त जाएगा तब तुम्हें समझ में आएगा कि हम क्यों उनकी बक्ति करें मेरा पॉइंट समझ में आएगा क्लियर हो गया अब इसको पढ़ लेते हैं और जो लगेगा मुझे वो आपको में समझा भी दूँगा पेज नमर है सत्रा सेकिंड पैरग्राफ कौंसा पॉइंट चल रहा है थर्ड पॉइंट द्यान रखना दीपम तीसरा बिंदू चल रहा है अपना जीवादिक के विशेश रूप गुडस्तान आदी का स्वरूप जानने से अरहंत आदी का स्वरूप भली प्रकार पैचाना जाता है तुमने कहा ना कि अरहंत का नामस्मरण किया जाए भक्ती की जाए तो अरहंत का स्वरूप पता है तुमें किसे भक्ती करनी है नहीं साब हमें तो भक्ती करनी है चाह सामने अरंथ हो चाहे देव हो, चाहे कुदेव हो चाहे रागी हो, चाहे द्वेशी हो तो तुम्हें अरंथ का स्वरूप पत है नहीं साब, कैसे पता चलेगा गुरस्तान को पढ़ो क्यों गुड़स्तान को पढ़ने से क्या होगा अरहंत परमेश्टी तेरवे गुड़स्तान वर्ती होते हैं उस तेरवे गुड़स्तान का क्या स्वरूप है यह पढ़ो तब ही तो तुम्हें समझ में आएगा ना कि उस गुड़स्तान वर्ती जो जीव है उनका क्या स्वरूप है मेरी बात समझ में आ रही है न गुरस्तान को पढ़ने से क्या होगा गुरस्तान को पढ़ने से ये होगा कि तुम्हें ये भी पता चलेगा कि तुम्हारा तुम कहा हो और तुम्हें ये भी पता चलेगा कि जो अरहंत होते हैं वे कैसे होते हैं? उस गुड़तान में उनका क्या स्वरूब होता है? कथाचित कोई व्यक्ति अरहंत को ब Нач पेना दे और कहा है नहीं नहीं चलता है तो आप को बोग नहीं ठीरे गुड़तान में ऐसा होता ही नहीं है प्री बस्टरों का अभाव तो साथवे चटवे गुड़स्तान से ही प्रारम हो जाता है मस्तों का त्याग कहें नगले दिगंबल दशा कहें कुछ समझ पा रहे हो तो इसका मतलब यह कैसे होगा जब गुड़स्तान हो, नहीं नहीं उस गुड़स्तान में होई नहीं सकता अभी आपको लगता होगा मुनिराज यह कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं मन्दिर बनवाना चाहिए कि नहीं बनवाना चाहिए यह ऐसा करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए इसमें मतलब जो तुम यह देखो कि छटवे साथवे गुड़स्तान में ऐसे विकलप आते हैं कि नहीं आते हैं clear? अगर उस गुड़स्तान, जैसे आप पढ़ोगे तब आपन समझेंगे इस चीज को, अगर उस गुड़स्तान में वो विकलप नहीं आते हैं और किसी को अगर आ रहे हैं तो समझ लोगो गुड़स्तान नहीं है जो जिस गुड़स्तान में होता है उसको उस गुड़स्तान के भाव आते है यह समझ ले नामेशा ठीक है तो समझ में आते हैं तो गुड़स्तान की कितनी उप्यों किता है क्यों कि गुड़स्तान हमें बताता है कि actual तराजूर पे तौल कर कि इस गुरस्तान में ये दशा होती है इस दशा होने पर ये भाव होते है ये भाव होने पर ये ये क्रिया होती है बस तो इसका मतलब कोई कहे कि नहीं अब देखो कोई कहे मैं तो नंगने दिखंबर कि गलत बात है क्यों क्यों बाई साब ये आपके ये जो है न ये ये चीक चीक ची ची चिला रहे हैं कि आपको छटवा साथवा कुड़स्तान नहीं है को समझ रहो क्या कह रहा हूँ ये बता रहा है कि नहीं बता रहा है यह पता रहा है कि आपको वो गुड़स्तान नहीं है इसका मतलब यह हुआ कि इसको समझने से इतना अच्छा काम यह होता है कि हमें यह पता चल जाता है कि किस गुड़स्तान में कैसा भाव होता है और उस भाव होने पर कैसी क्रिया होती है कुछ समझ में आ रहा है अरहंद है तो अरहंद के स्वरूप तेरवे गोड़स्तान में क्या होता है अभी तो पता है लोगों को अरहंद का स्वरूप पता नहीं तो उनको लगता है भी हमारा बला कर देंगे लेकिन भई जब आप गुड़स्तान पढ़ लोगे तब आपको समझ में आएगा कि भला करने का जो भाव है वो तो राक के कारण होता है और राक का भाव पहली कर दिया बार के गुड़स्तान में तो उनको ये भाव कैसे हो सकता है कुछ समझ पारे हो इसलिए करना न्योक से ऐसा ज्यान होता है बला राक कि अगर आप गुड़स्तान आदिक का स्वरूप समझ लोगे तो अरहंत का स्वरूप आपको विशिश ख्याल में आएगा अभी भी तुम जानते हो ना वो तुम कुल करम से जानते हो जीवादिक के विशिश रूप गुड़स्तान आदिक का स्वरूप जानने से ही अरहंत आदिक का स्वरूप भले प्रकार पहचाना जाता है गुड़स्तान के माद्यम से तथा अपनी अवस्ता पहचानी जाती है मैंने भी आपको थोड़े देर पहले कहाता है कौन कितने पानी में है हम कितने पानी में है बगवान कहा है मोक्ष मार्ग में क्या इस्तान है ये समझ में आ जाता है ऐसी पहचान होने पर जो अंतरंग में तीवर भ्रक्ती प्रकट होती है कि अरे रे मैं सिद्ध समान होने पर भी गुडस्तान पहला सिद्ध समान होने पर भी गुडस्तान तो पहले ही है भाई साथ समझ जो या सिद्ध समान होने पर भी गुडस्तान तो अभी चोथे ही है सम्यक्द है और भवान ने उस-उस स्टेज को पार किया उनों कशायों का अभाव करते चले गए तो देखो कितना पुर्शाद का काम है इसी तीवर भक्ती आये बिना नहीं रहती एकुल मिलाके बात ये कहना चाहरे है भक्ती अपने आप आती है भगवान की भक्ती क्या आती है जब आप उनका सही स्वरूप समझोगे और आपको अपनी दशा पता हो और भगवान की दशा पता हो तब उनकी भक्ती आती है फिर मेरे ख्याल से बोलने की जिरूवत नहीं होती कि आप ये करो जिसको भगवान देखो एक्जाम्पल देता हूँ जिसको किसी की प्रतीबी तीवर भगती होती है वो देखे भिना उसके नहीं रहता ठीक है सीदी जी बात है जैसे ये जो बॉडी बुल्ड़र्स होते हैं जिने बॉडी बनाना होती है उनकी जिम में किसकी फोटो लगी रहती है ये सीना, जॉन सीना, कौन से सीना, कौन सी छाती, इन सब लोगों की फोटो लगी होगी की नहीं लगी होगी, उसको बार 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 वो जब मेहनत करेगा तो अपने सामने क्या लक्ष रखेगा, मुझे ऐसी, ऐसा फिकर चाहिए, जो मैं तो एक्जाम्बल बता रहा उसको बार बार ऐसा विकल पाएगा देखने का, अपने आप आता है, ये पता है सहज होता है, आप प्रैक्टिकल करके देखो मैं क्या कहूँ, बार बार विकल पाएगा, उसकी चर्शा सुनने का विकल पाएगा, मतलब प्रत्मान योग आपको ध्यान होगा या आप लोग नियूस्पेपर पढ़ते हो तो दैनेक भासकर आता है या राइस्तन पत्रिका जो भी अख़वार आता हो उसमें एक पेज होता है सिलेब्रिटीज के बारे में क्यों ऐसा क्यों करते हैं क्योंकि जिन लोगों ने उनको अपना आदर्शमान रखा है बेचाते हैं कि उनकी एक एक बात उनने पता चले कि अब वो कहां जा रहे हैं कौनसे अबॉर्ट फंक्शन में जा रहे हैं कौनसा उनको प्राइज मिला, क्या मिला, क्या हुआ कौनसी मूवी हिट गई उनकी कौनसी फ्लॉप गई उसको अपन्याप आती है वक्ति हाला कि वो कभी उसे मिला भी नहीं हो तो भी आती है कि एगी नहीं आती है ऐसे ही जब गुव्वस्तान का स्वरूफ समझ कर जिससे मोख्षिमार के प्राप्त करना हो वो उसको अपनियाब ऐसी भक्ति आती है कि कहां हम है कहां भगवान है ऐसी तीवर भक्ति में उसको अपनियाब आती है ऐसी पैचान होने पर जो अंतरंग में तीवर भक्ति प्रगट होती है वही बहुत कारिकारी है बहुत कारिकारी है मतलब वही सच्चा फल देती है इसलिए भक्ती में भी ग्याना ब्यासी प्रदान है समझ में आगया और जो बिना पड़े लिखे लोग भक्ती करते हैं आप देखो क्या करते है कभी देखा आपने कैसे भगवान के सामने दीन ही ये करदो, वो करदो, ऐसा करदो अगर उन्हों ग्याना ब्यास किया होता सत्य सवुरूप संजा होता तो ऐसा कैसे बोल पाते हैं? कैसे कह पाते हैं? ठेखो आप डाहा है आपको समझ में? थर्ड पॉंट इसको कन्कुलिशन करके इसको एंड करतेता हूं कुल मिला के यहां टोड़ा मल जी ने ये कहा सामने वाले ने तो ये प्रशन कहा था कि शास्त्रभ्यास छोड़कर तुम तो भक्ती करो तो टोड़ा मल जी ने कहा कि भाईया भक्ती भी सच्ची तभी होगी जब तुम्हें शास्त्रभ्यास होगा क्यों साब ऐसा क्यों कहते हो क्योंकि जब तुम्हें शास्त्रभ्यास होगा तब तुम सच्चा सुरूप जानोगे गुरस्तान आदे के माद्यम से जानोगे या किसी के भी माद्यम से जानोगे तब तुम्हें अंतरंग में सच्ची भक्ती होगी और अभी जो तुम भक्ती कर रहे हो या तो तुम्हें कोई अभिलाशा होगी लोब कशाय होगी या भैकशाय होगी कि कहीं नरक में ना चले जाएं कहीं संसार में ना रुल जाएं या तो भैकशाय की वशीबूत होकर या लोब स्वर्ग में चले जाएंगे या ये मिल जाएगा तो या अभी तो तुम भक्ती जो कर रहे हो वो कशायों की वशिवूत होके कर रहे हो ये फल, इसमें क्या फल मिलेगा मिलेगा लेकिन किंचित फल मिलेगा लेकिन ऐसी जो सच्ची बक्ती होती है चौथा बिंदू, क्या कहा था, पढ़के बताईए दान दिया जाए क्या फाल्दू में बैटे बाते कर रहे हूं चलो दो, दान दो दो, एक तुम मैं इसके संदर में कुछ कहना चाहता हूं आप लोगों को से लगता है कि हमारे जीवन में चारों दान कैसे हूं आते कभी लगता है कि हम चारों दान देंगे शावक को देना चाहिए, मैंने पहले क्लियर कर दिया शटकर्मानी उसमें दान भी है और हम शावक हैंगे, मैंने भी क्लियर किया इसका मतलब हमें दान देना चाहिए ये क्लियर हुआ अब आपको लगता है कि आप 24 गंटे में दिने दिने कही न तो मलत दिन दिन रोज रोज तो रोज हम कैसे दान करें कभी सोचते हो आप कि हमारे जीवन में आर दान कैसे हो हमारे जीवन में आउशदी दान कैसे हो अवै दान कैसे हो ग्यान दान कैसे हो अब आप कह सकते साथ हमें तो मुनिराज नहीं दिखते तो हम आर दान कैसे करें सच बोल रहा है वो बिल्कुल आप चाहें तो जब अब वही है जब आप मैं क्या कहूँ अब बताओ मैं कभी-कभी ऐसा लगता है कि अपने धरम की अच्छा ही बताने के लिए दूसरे धरम का उधान देना पड़े तो में को अच्छा ही लगता फिर भी दे देता हूँ अब आपको मुझे ये कहना पड़ेगा कि पंजाबी लोगों से सीखो कि लंगर कैसे लगाते हैं अपने बाईयों को बोजन कैसे कराते हैं अब अच्छा लगता है ये कहना मुझे दो नहीं लगता कि किसी धरम का उधान दिया जाए अब मैं आपसे ये बोलू कि चपल ऐसे रखो ऐसा करो सीखना है तो देखो मेरे पास एक फोटो गाई देजिसमें बुद्ध धरम के थे वो सब लाइन से चपल उतारे जा रहे थे अब मैं आप से ये कहूं कि देखो इंसे कुछ सीखो अच्छा लगता है ऐसा है मैं आप से ये कहूं कि देखो मुसलमान भी मंदि जाता है तो टोपी लगा के जाता है ओ मस्जद जाता है सौरी मुसलमान भी मस्जद जाता है तो टोपी लगा के जाता है विल्कुल काईदे से जाता है कुछ समझ रहे हूं मैं क्या कहना चाहरा हूं अब मैं आपको ऐसे मैं इस तरीक से प्रेरित करूं उन से सीखो कि आप आप कुछ एक उधान बनों के लोग कहेंगे इन से सीखो, जैनियों से सीखो, अब देखो मैं तो क्या गहना चाह रहा हूं, आप भी आहरदान कर सकते हो, लेकिन वो आपको आहरदान लगे तर ना, आपको तो ड्यूटी लगती है, और कर्ष्ट लगता है, सच मुझ मैं सच म ना हो, भविष्य में प्राग अबाव प्रद्वन से अभाव, भविष्य में जब एक बड़ा विद्वान बन जाएगा, मालो हमें ना मिले, तब हमें ये तो लगे कि हमने इनको भोजन करा के गौरव कानुभव किया, सब कैसे हैं, बदाओ आपन एक दूसरे कैसे हैं, को कोई बीमार और भोजन की भी ना पूचें, कोई बीमार हो, तो अससे कुछ पूचे भी नहीं, और शदीदान कैसे होगा, बोलो, कभी आपको लगता है, कि सम्यक दरस्थी जीव के निर्व चिकेट्सा अंग होता है, आपकी जीवन में निर्व चिकेट्सा अंग कैसे हो, आप बीमार व्यक्ति की अगर सेवा नहीं करते हैं, तो निर्वी चिकित्सा कैसे हो गई, और सम्यक दर्शन कैसे होगा, पर तो बाते हैं, सम्यक दरश्टी के आठों अंग होते हैं, होते हैं कि नहीं होते हैं, हर जगा लिखा है, और निर्वी चिकित्सा एक अंग है, और अ चाहिए, कौन सी और्षदी चाहिए, क्या दवाई चाहिए, अगर इसका नहीं रख रहे हैं, तो कैसे आपके जीवन में सम्मेक दर्शन होगा, मुझे बता दो, अगर इसके बिना भी हो सकता हो, तो कुई उपाय हो तो, सोचो, आहारदान और अश्रिदान ऐसे हो सकता है, अगर करना हो तो, लेकिन होता गया है अभी वो जो हम कर रहे हैं, वो डुटी लगती है, जबकि वो हमारा करतव्य है को समझदो डूटी और करतव्य में अभी वो बोज लगती क्योंकि हमसे बोला गया है एक से पंद्रा और फिर एक से पंद्रा बादों को ऐसे लगता है कि हमें ही जो घसीटा जाता है क्या इन्हें एक से पंद्रा के आगे गिंती नहीं आती है न लगता है न चैतन न सो सोचो जीवन में आहारदान और और औशेदान कैसे होगा श्रावक बनना है बोलो कैसे हो पाएगा इसलिए यहां तो क्या कहा गया है और मुझे तो आपको सिर्फ यह बोला था कमसे का हमारे अंदर ऐसी भावनात होनी चाहिए आहरदान है औशदी दान है अभरदान है ग्यान दान है ग्यान दान तो चलो देते भी हैं करते भी हैं अब देखो यह तो होगी बात अलग ठीक है अब बापस आजाईए यहाँ पर यहां तो यह कहा कि दान दो दान देना चाहिए तो टोड़ा मल जी कह रहे हैं कि तुम सही कह रहे हो कि दान देना चाहिए लेकि तुम्हें पता है कि दान कितने होते हैं कितने होते हैं चार होते हैं ना उन चार दान में से ज्ञान दान भी तो एक दान है है कि नहीं ज्ञान दान भी एक दान है ये ज्ञान दान जरूरी नहीं है कि शास्तर सवा में बैठके ही दिया जाता हो जैसे अब ये क्लास चल लिए ना चलते फिरते भी एक दूसरे को ग्यान दान दिया जाता है चोटे से बच्चा हो और उसको हम लमुकार मंत्र सिखा हैं ये ग्यान दान है सोचो हमें भी तो ऐसे किसी ने ग्यान दान दिया था तबी तो हमें लमुकार मंत्र याद है यह ज्यान दान की परंपरा है और एक शास्तर में लिखा है कि ज्यान दान का फल केवल ज्यान है आप सोचो आप क्या कर रहे हो अभी जो हम ज्यान दान देंगे इसका परंपरा से फल तुरंत नहीं बहुत परंपरा समझते हूं न ये ग्यान दान के जो संस्कार है हमारे अंदर, ऐसे जो पलेंगे उसका परंपरा से फल तो केवल ग्यान की प्राक्ति है योई हम कामी उन्हीं लोगों का कर रहे है कड़धर आचारें का, केवली की परंपरा को आगे बढ़ाने का अब देखो सामने बाला तो कह रहा है कि तुम दान दो और टोड़ो मल जी कह रहे है भईया चार दान मैंसे ज्ञान दान भी तो एक दान है तो ज्ञान का अभ्यास किये बिना दान कैसे दोगे कुछ आए समझ में तो ज्ञान दान देने के लिए तुम्हें अभ्यास ज़रूरी है, hence proved समझ में है रहा हर चीज़ से क्या conclusion निकाला जा रहा है और आहरदान और शदीदान, अभैदान बिना ग्यान अभ्यास के हो सकते हैं आप जिन्वानी में नहीं पड़ो कि आहरदान किसे देना चाहिए किस विधे से जएना चाहिए किस क्या पात्र होते है यह पात्र, नवदा भक्ति यह सब कुछ ना पड़ो और किसी भी बिकारी को पांच रुपए का समोसा खरीद के खिला दो और सोचो के आरदान दे दिया मूरक अकल तो लगाओ, क्या खिला रहे हो किसे खिला रहे हो वो कह रहे हो, साब हम आरदान करके आ गए कुछ समझ रहे हो, मैं क्या कह रहा हूँ आप ऐसी गलतियां क्यों होती है सामने से वो कुगुरू आए बाबा हमारे यहां से आते हैं आप के यहां भी आते होंगे उनको आटा दे दिया लोग आरदान हो गया यह आरदान होता है आरदान करने से पहले भी ग्यान अभ्याद जरूरी है क्योंकि ग्यान अभ्याद से ही आपको पता चलेगा कि किसको आर देना चाहिए कैसे आर देना चाहिए क्या आर देना चाहिए नहीं कि मलाइपूरी चल लए है आहर में पता ही नहीं कि मुनिराज जो बोजन करते हैं वो सायम की रक्षा के लिए करते हैं और आप उनको कलिष्टो बोजन करा किया पकोड़े चकोड़े खिला किया यह था खिला के उनके रसन इंदरिय का पोर्षन कर रहे हो कुछ समझ में आ रहा है ना तो इस गल्टिया क्यों होती है क्योंकि लोगों को समझ ही नहीं है उनने पढ़ा ही नहीं है अभ्यास ही नहीं है इसलिए आहर दान में भी क्या प्रमुख हुआ? ग्यान अभ्यास बो और शदी दान में लगा सकते हो कोई बीमार है और आपने मचली के तेल से फिश ओयल से बनी कोई चीज लो टेबलेट खालो सही हो जाओगे हमने और शदी दान दे दिया मूरक यह और शदी दान है कि तुमने अभक्ष दान दिया समझ में आ पा रहा है न तो ऐसी गल्दी क्यों होती है क्योंकि आपको पता ही नहीं है कि भाईया और शदी का मतलब क्या होता है और क्या देना चाहिए और किसको देना चाहिए कैसे देनी चाहिए समझ पा रहे हो ना क्या कह रहा हूँ इसका मतलब चारों ही दानों में क्या प्रमुख है इसलिए तुमने कहा दान करो वो तो करो ही लेकिन भाईया बिना पड़े लिखे अगर कुछ भी करोगे तुम उल्टा सीधा करोगे और उल्टा सीधा करोगे तो दान में भी क्या प्रमुख हुआ समझ में आगया ना अब पढ़ लेते हैं चल्दी से चौतह पॉइंट आप लोग इसपर डाल दीजिए दान चार प्रकार का है उनमें तोड़ो मल जी कुछ और कह रहे हैं तोड़ो मल जी पते क्या कह रहे हैं अब प्रोड़ो मल जी यह कह रहे हैं कि चारों दानों में से कौन सा दान स्ट्रेस्ट है वास्तम में देखा जाए तो जब जो प्रसंग होता है तब उसको बढ़ा का जाता है समझो सबसे पहली बात क्योंकि जिन्वाणी में ही कहीं अभै दान को बढ़ा का गया है जिन्वाणी में ही कई आहर दान की बहुत गीत गाये गए है कि मुली राजों का आहर करने से कितना पुन्य लगता है उस बंदर ने देखा तो उसको ऐसा हुआ यह से पढ़ा है ना कितनी कहानिया तो जिन्वाणी में तो हर दान की मेहमा है इसको clear इता पहले ध्यान दो सब लोग क्या कहना चाहर हूं temporary solution मतलब क्या temporary solution मतलब ये विने का है कल अपने बात की दिना temporary solution or permanent solution अब सुनो क्या है आप लोग ने वो सुना तो होगा ना कि Muniraj के पास कोई आय प्यासा और पानी मांगे तो Muniraj अपने कमंडल का पानी तो आरदान देते हैं क्या दिक्कत है उनको पता है क्यों नहीं आज उसका solution सुन लो Muniraj को लगता है कि पानी पिलाना तो temporary solution है लेकिन इसकी अनादी की प्यास बजाओ को समझ बार है हो मैं क्या कह रहा हूं अभी आपने पानी पिला दिये तो temporary solution उसको फिर से प्यास लगेगी सुखी होने का पानी पिलाना एक temporary solution है आप लोग को कईवा लगता हो यार कैसा अटपटा है मुनिराज पिला नहीं सकते इतनी निर्दई लेकिन उनको ऐसा कूट कूट के भरा है विश्वास ऐसा है उनको मलब शद्धा की लेवल पे इतना विश्वास है कि प्यास के कारण दुखी नहीं है और पानी पिलाना दुखी दूर करने का permanent solution नहीं है ये अनत काल के लिए पानी अभी मैं पिला दूँगा तो सुखी नहीं हो सकता अभी पिलाओंगा फिर से प्यासा मरेगा फिर से पिलाओंगे जिसको पानी पिलाएंगे क्या कब तब पानी पिलाएंगे किस-किस को पानी पिलाएंगे जंगल में रहते हैं कि पेड़ों को पानी पिलाएं अब सोचा अगर मुझनाज यही करने लग जाए तो पेड़ाओं को पानी दे रहे है पशुओं को पानी दे रहे हैं यह जौब रह जाए कुछ समझ पा रहे हो इसलिए वे permanent solution देते हैं जिसके कारण तुम आगे दुखी मत हो इसका मतलब यह हुआ कि जिए ग्यांदान जो है वो permanent solution है जैसे बोजन है किसी को भूग लगी आड़ान बोजन कराना है तो आः़ान वास्ता में temporary solution है आए और किसी भी चीज का permanent solution है जिए ग्यांदान तो यह नहीं कि आः़ान नहीं दे वो solution तो है लेकिन temporary है ऐसा नहीं है कि वो solution ही ना हो समझे जो तो इसका मतलब यह हुआ आहार और श्रदी और अब है यह जो तीन प्रकार के दान है यह ततकाल की चीजों को दूर करते हैं ततकाल दुख को दूर करते हैं और ग्यान दान जो परंपरा से आया अभी तक जो चला आ रहा है दुख है उसको दूर करता है एक आपके अभी दुख को दूर करें और एक जो अभी पिछले से अनाधी काल से भोगते आ रहे हैं अभी भी भोग रहे हैं और नहीं समझा तो अनंत काल तक भोगेंगे एक उसकी दवाई मर्रम करें तो ग्यान दान जो है वो उसका solution है पकड़ में आया क्या? क्या आईश? समझ में आया ना क्या क्या रहा हूँ तो फिर से अबन पढ़ लेते हैं दान चार प्रकार का है उसमें आहारदान, और और अबैदान तो तातकालिक शुदा के दुख को या रोग को रोग मतल़ और और अबैदान क्यों दुरलब? तुम बहुत चंचल हो रहे हो आज मैं तीदे से बोल नहीं रहा आहारदान, और और अबैदान तो तातकालिक शुदा के दुख को या रोग के दुख को या मरण आदि के भै को ये को समझ में आया आपको शुदा के दुख को आहारदान रोक के दुख को औशदी दान और मरण आदि के भै को अबैदान क्लियर हो गया जैस मरण आदि भै के दुख को ही दूर करता है किन्तु जो ग्यान दान है वह अनंत भव से चले आ रहे दुख को दोर करने में कारण है अगर सच्चा सॉलूशन है जीव का सुखी होने का तो वास्तम में तो वो ग्यानदान है हम उन्ही राज भी वही करते है और भाग के धन्य भाग के हमारा है कि हमारा मिशन भी वही है हमारे अगर आप सच्छी जुन्मारी को पढ़ रहे हैं तो आपका भी एम यही होगा कि यही बात जंचन तक पहुचे सोचो जो काम केवली करते हैं वो काम है यह ग्यानदान जो काम मुलिराज करते हैं गर्धर करते हैं प्रतिगर्धर करते हैं वो काम है ग्यान दान आप हो तो आपको शाम को लग जाएगी, कदाचित मुनिराज है तो उनको फिर से अगले दिन, या एक दो दिन बाद, तो तुरंथ हो गया न, इसलिए यहां कहा जा रहे हैं, कि चारों दान में भी भई है, ग्यान दान का भी एक इंपोर्टेंट रोल है, समझ में आगे हैं न आपको, अब ग्यान दान तो देना चाओ, लेकिं तुम्हें अभ्यासी ना हो, तो उल्टा सीधा बोलोगे, पर केचाई होगी, फिर शोता लोग बोलेंगे, नहीं नहीं पंडिच जी आप गलत बोल रहे हो, क्योंकि शोता भी कई तरीके के होते हैं, सामानिश होता होते हैं, विशेश होता होते हैं, पड़े लेखे भी शोता होते हैं, तो आप प्रफचन में जाओगे, फिर आपको लगेगे कि हमाई बीच प्रफचन में ऐसे बोल दिया, ऐसे कर दिया, तो ज्ञान अभ्यास तो करो पहले तब ज्ञान दान देना आप लोगों के लिए बोल रहा हूँ मैं अभी आप यहां नहीं अभ्यास करना चाहते है गुड़िस्तान पढ़ना नहीं चाहते है तेकिन गुड़िस्तान पढ़ाना चाहते हो How it can be possible पहले अभ्यास तो करो पहले पढ़ो तो तब पढ़ाना अभी जिन्वानी का पहले अभ्यास करो और अच्छी से करो बिल्कुल भी मत चूको फिर इससे क्या होगा आप जो जो ग्यान दान दे पाओगे वो और नहीं दे पाएंगे समझ में आगया ना इसलिए आपको मुझे पता है कि आप मैंसे भी बहुत साई लोगों को भावना होती है कि हम भी ऐसे इस तत्व को और आगे बढ़ाएंगे लेकिन उसका उपाए क्या है उसका उपाए अगर मैं आचारहमरचंदेव की भाशा में बोलूँ सबसे विज्ञान घन बनो ऐसे घन बनो कि कोई प्राहर नहीं कर पाए आपकी उपसे पहले गन घन अभ्यास मुझे तो ग्यान अभ्यास करो तबी ज्न दान संभव है इसलिर चिप्चाब आचाओ पढ़ने ये टोटम मैं जिखे रहे हैं जिब चाप कर्णानियों के शास्त्र अभ्यास करो, क्योंकि वो शास्त्र अभ्यास है, अब बिना अभ्यास के तुम दान नहीं दे पाओगे, समझ में आगे हैं आप लोगों को, देखो, किंतु जो ग्यान दान है, वह अनंत भव से चले आ रहे, दुख को दूर करने में कार जल्दी बोल दिया, लेकिन आप समझ गए होंगे, जो धर्म की प्रभावना कहें, ज्यान दान दें, धर्म का उपदेश कहें, जो तीठंकर के मादम से अपने समय में होता है, वो गजब होता है, अपने में होता है, आपने पढ़ाओ को कितने ही जीवों को मुराज, कितने जीवों को निर्वान हो जाता है, कितने ही जीवों को अरवराद धारण होता है, कितने ही जो चौत्र गुपरस्थान हो जाता है, कोई ऑशे होता है जो पहले मही रहते हैं, ठीक है, तुझ देखो, तीर्चंकर केबली, अब इस ने बुचा, तेस्सलिए भूचे साहब लिखना, क्या हो गया यह, ग्यानदान हो गया, कि नहीं हो गया, शास्त्र की टीका लिखना, क्या है यह, पढ़ाना, उपदेश देना, ग्यानदान है, समझ में लिखना, पढ़ना, पढ़ना, समझना, समझाना, यह सब ग्यानदान के अंतरगत है, अब आप, आपकी परिप् तो ये ज्ञानदान है देखो तीर जंकर केवली आचार आदिक के भी ज्ञानदान की प्रवित्ति मुख है अतह ज्ञानदान उत्कृस्ट है इसलिए जिसके ज्ञान अभ्यास हो तो वह अपना भला कर लेता है सबसे बड़ी बात तो ये है आप लोग अभी पढ़ रहे हो तो आपको जो true happiness मिलती है तत्व ज्ञान को समझने पर वो सामने ये दुनिया वालों को नहीं मिलती ये दुनिया वाले तो छोटा सा कोई कुछ कहते तो आकुलिद व्याकुलिद हो जाते हैं इसने क्या कैसे दिया मैं तो इसकी पूरी खांदान को नस्ट कर दूँगा कि पीड़ी की पीड़ी जला दूँगा और ऐसे ऐसे भाव आते हैं निउस पेपर उठा के देखो तो देख लो कैसे कैसे भाव आते हैं लोगों को एक पती को अपनी पत्नी को मारने को मार दी उसने गोली मार दी हो सैनेक था हो क्यों मार दी क्योंकि वो पढ़ाने चली गई बस उसने मेरी बात भी मानी वो पती कह रहा था कि तुम पढ़ाने नहीं जाओगे स्कूल में अब वो पढ़ाने चली गई उसने गोली मार दी और अंत में फिर बाद में उसने अपने आपको भी गोली मार दी है अब बोलो कितने दुखी है यह जगत के लोग सूच छोटा सा अपना कर्तिर्थ अब इस जैन धरम की भाशा में कहूं न अपना सिर्फ कर्तिर्थ पोशन करने के लिए तुम मैं करता हूँ तुम मेरे अनुसार चलना तुम मेरे विपरीद गई कैसे मैंने मना किया तो चली कैसे गई अब ही बताता हूँ मैं मेरी तागत कितनी है अब देख लो क्या तागत है अंत का इंतिजाम क्या हुआ पाप का फल यह होता है हिंसा पाप है न अंत में पस्टा ताप और दुख ये समझ लो पाप और कशाय का फल है ऐसे ही होता है तो इसका मतलब भी हुआ कि अभी जो आप तत्वियान ले रहे हो इससे आपका जीवन निखर रहा है हम बहुत अनोखी चीज ले रही है जो बहुत सारे लोगों को पास नहीं है तो इतत्वियान लेने से अपना भला भी होता है और जब आपको लगेगा कि मेरा भला हो रहा है तो आपको ऐसा strong feeling आईगी कि लोगों का भी भला हो जाए अपने आप है जो चीज आपको अच्छी लगती है न वह आप दूसरों को बताते हो यह तुने वह movie देखी नया गाना नया वाला गाना देखा आज़कल trend में है अरे वह नई तरीके की वह photo editor आगे हैं पता है तुने उसमें आप काले हो तो गोरे आ जाओगे ऐसे edit कर दो, वैसे edit कर दो, नया editor आया है, बहुत अच्छा है, तो जिसको जो अच्छा लगता है, वो बताये भिना रहता नहीं है, अगर आप तत्व ज्यान से अपने आपको सुखी कर पाओगे ना, तो आप दूसरों को भी बताये भिना रहोगे नहीं, उसके लिए सबसे पहले आपको खुद समझना बढ़ेगा, यह पहली गारंटी है, तो अभी आप पहले को समझो, जब आप खुद समझोगे, अभी होता है, आप खुद अपनी प्रोब्लम को सॉलुशन नहीं निकाल पाते हैं, दूसरों की प्रोब्लम को सॉलुशन कैसे निकालोंगे, जो अपनी प्रोब्लम सॉलुशन की प्रोब्लम करता है, जो खुदी प्रोब्लम में अटका हो, वो क्या दूसरों की समझ दे पार हो ने, इशारों में बात कर रहा हूँ, बहुत-बहुत स्वारी चीजे, इसका मतलब डोड़र मल जी ने हमसे कहा, कि अगर तुम्हे सच्चा ग्यान दान देना है, और सच्चा विद्वान बनना है, शास्त्री बनना है, विज्ञान दन बनो, पहले शास्त्र अभ्यास करो, लिपिर चुपर से कुछ नहीं होगा, नम्मरों से, तो मैं आगे, इसलिए सबसे पहले ग्यान अभ्यास करो, और दान में वो ही मुख्य है, अ अधासिंदा का सच्छा स्वरूप है वो कल्टू डमल जी यहां बताने वाले हैं ठीक है तो इस प्रकार से अपने चार बिंदू हो गए कुछ समझ में आया है आप लोगों को इन चार बिंदूओं से चलिए हाँ आपको प्रशनों तो पूछ सकते हैं हाँ बोलको से अजिए हाँ अजिए और प में आया रहा करता है